हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे जो देखेंगे राजनीतिक रिटायरमेंट का बहुत ज़्यादा यहाँ पे मुद्दा अभी गर्म है, न्यूज़ में आपको देखने को मिलेगा। क्योंकि अभी हुआ क्या है, शरद पवार जी का पार्टी है, उसमें देखेंगे कि अभी फूट पड़ गई है और जो उनके भतीजे हैं अजीत पवार, तो वो बोल रहे हैं कि सारे जो मतलब कि वहाँ पे समझिए कि बिल्कुल फिर ये आके बीजेपी में मिल गए हैं और वहाँ पे समझिए कि मतलब राजनीति पूरी तरह से चेंज हो गई है। और यहाँ पे ये मुद्दा क्यों उठा है आपको देखने को मिलेगा। तो ये समझिए कि ये बोल रहे थे कि जो भी है ये पावर तुम छोड़ो पार्टी से, अजीत पवार इनके जो भतीजा है ये बोल रहे थे अजीत पवार जी के, तो ये बोल रहे थे कि तुम्हें छोड़ो, मतलब तुम्हारा अस्सी साल उम्र हो गया, बिरासी साल, लेकिन फिर भी तुम पार्टी में बने हुए हो, इंपॉर्टेंट जो भी काम है वो तुम छोड़ नहीं रहे। तो अगला जो मतलब युवा है चाहे जो भी है वो फिर क्या करेगा इसमें। तो इसको लेके अब राजनीति में फिर से ये बात शुरू हो गई है कि मतलब जो राजनीति में रिटायरमेंट का होता था बहुत ज़्यादा, मतलब ये मुद्दा हमेशा गर्म रहता है, आपको देखने को मिलेगा ये। और ये हमेशा से बात होते रही है कि जो सरकारी अधिकारी हैं वो रिटायर हो जाते हैं, प्राइवेट वाले वो भी रिटायर हो जाते हैं, लेकिन राजनीति में क्यों लोग रिटायर नहीं होते हैं। तो इसको लेके मैं आपको बताऊंगा वर्ल्ड में क्या चीज़ें चलती हैं और यहाँ पे क्या चीज़ें चलती हैं और कब कब कितनी पार्टियों ने फिर यहाँ पर रूल बनाया आपको देखने को मिलेगा। क्योंकि दो हज़ार देखेंगे चौदह में जैसे बीजेपी जीतती है तो यहाँ पे एक ये रूल बनाते हैं, रूल बनाते हैं क्या कि पचहत्तर साल से जो भी ऊपर के नेता रहेंगे तो उनको फिर इम्पोर्टेंट पद नहीं दिया जाएगा, मंत्रालय भी नहीं दिया जाएगा, कुछ नहीं दिया जाएगा। वो क्या करेंगे, वो बस पार्टी का मार्ग मार्गदर्शक जो होते हैं, मतलब कि मार्गदर्शन करेंगे, मतलब वो रोड मैप तैयार करेंगे कि पार्टी को कैसे काम करना चाहिए। और जो भी मतलब समझिए कि युवा लीडर आएंगे वो उससे उनसे सीखेंगे और सीख के फिर चीज़ें इम्प्लीमेंट करेंगे, ये करेंगे, लेकिन वो काम नहीं करेंगे। इसी वजह से देखेंगे लाल कृष्ण आडवाणी जी थे और भी बहुत सारे आपको नेता देखने को मिलेंगे, उनको साइड किया गया, उनको मंत्रालय कोई इम्पोर्टेंट नहीं, मतलब मंत्रालय तो दिया ही नहीं गया और पार्टी का फिर बस मार्गदर्शक यहाँ पे बना दिया गया। तो ये चीज़ें की गई। उसके बाद मतलब समझिए कि और भी पार्टी में बहुत सारी पार्टियों ने रूल बनाया, किसी ने अंठावन साल बनाया, किसी ने साठ साल, किसी ने पैंसठ साल, लेकिन ये चीज़ें इम्प्लीमेंट होती हैं और फिर बाद में देखेंगे नहीं भी होती है, जो इंपॉर्टेंट नेता होते हैं उनके लिए नहीं होती है। तो ये चीज़ें आपको देखने को मिलेगी। ये मुद्दा अभी देखेंगे इस वजह से ही गर्म हुआ है। मतलब अजीत पवार जी जो हैं वो शरद पवार जी के पार्टी में समझिए इनके भतीजे थे, तो उन्होंने बहुत सारे एमएलए को देखेंगे कि लेके फिर वहाँ पे बीजेपी में बोले हैं कि मिल जाएंगे, तो इस वजह से पार्टी टूटी है वहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। और फिर इन्होंने ये बयान दिया है कि मतलब कि अस्सी बिरासी साल इनकी उम्र हो गई शरद पवार जी की, लेकिन ये फिर भी रिटायरमेंट नहीं ले रहे हैं। तो इसको लेके फिर पलटवार देखेंगे इन्होंने शरद पवार जी ने किया है कि उम्र से क्या मतलब है तुम्हें, मैं बिरासी साल का रहूं या फिर बानवे साल का रहूं, तुम्हें काम मतलब कि मुझे जब तक काम करनी है मैं करूंगा और जब तक मैं मतलब पार्टी के लिए अच्छा कर सकता हूं करूंगा, इसमें ये बताया गया। तो फिर इसके लिए ये बताया जा रहा है मतलब कि सोसाइटी में और फिर न्यूज़ में भी बात हो रही है कि आखिर में रिटायरमेंट क्यों नहीं नेताओं की, ये बोला जा रहा है। सरकारी ने मतलब लोगों की तो रिटायरमेंट हो जाती है तो इनकी क्यों नहीं। तो हमारे यहाँ पे और चाहे वर्ल्ड में भी आपको देखने को क्या मिलेगा, देखने को मिलता है जैसे मतलब कि एज बढ़ता है, मतलब किसी भी राजनीतिक आदमी होता है जो लीडर होता है, उसका एज बढ़ता है तो माना जाता है उसको उतना एक्सपीरियंस होता है, तो वो और फ़ायदेमंद होता है पार्टी के लिए, देश के लिए भी फ़ायदेमंद बताया जाता है, लेकिन बिल्कुल ऐसा होता नहीं है, आपको देखने को मिलेगा। और हमारे यहाँ पे क्या बताई जाती है कि मतलब जब राजनीति, अब क्या बोला जाता है कि लोगों को 25-30 साल में जो युवा हैं वो राजनीति में आएँगे तो बहुत सारे फ़ायदे होंगे। और मतलब कि जो ये तो इसमें ये हमारे यहाँ पे ये माना जाता है और चाहे वर्ल्ड में भी आपको देखने को मिलेगा। जब रिटायरमेंट का एज आता है 60, उस टाइम बोला जाता है कि नेता तो अब जाके नेता बने हैं, अब तो इनको एक्सपीरियंस हुआ है, तो ये बोला जाता है। जब रिटायरमेंट का एज आता है तब जाके वो एक्सपीरियंस कहलाते हैं, मतलब कि एक्सपीरियंस इनको हो गया है, तो फिर ये रिटायरमेंट कहाँ से उस टाइम लेंगे, ये बताया जाता है। लेकिन अब समझिए ये रिटायरमेंट नहीं लेंगे तो जो यूथ हैं तो वो कैसे पॉलिटिक्स में आएँगे? एक तो वो आना नहीं चाहते और दूसरा नंबर की ये सीट खाली नहीं करेंगे तो फिर वो आएँगे कैसे? और यूथ आता है तो समझिए कि देश का सिलेक्टर मतलब समझिए कि पीक पकड़ता है, बहुत आगे मतलब देश जाती है, क्योंकि वो इनोवेटिव आइडिया लेके आते हैं। आइडिया आपको देखने को मिलेगा, इनोवेटिव रहता है, साथ में उनमें जोश रहता है काम करने का। इनका क्या जोश रहता है कि करप्शन करना है समझिए, क्योंकि बहुत दिनों से ये है तो अब इनको तरह तरह की चीज़ें मतलब पता रहती हैं, किस टाइप से करप्शन किया जाता है, किस टाइप से आप पार्टी को तोड़ सकते हैं, कैसे इधर सरकार बना सकते हैं, कैसे उधर सरकार बना सकते हैं। तो ये इन सब में एक्सपर्टीज हा, हासिल कर लेते हैं, आपको देखने को मिलेगा। और फिर ये देश के लिए बहुत बुरा होता है। तो यूथ जब आते हैं तो आपको देखने को मिलेगा उनमें काम का जोश होता है, काम के जोश से वो आते हैं, बिल्कुल समझिए कि जोश से भरे हुए, और वो काम करते हैं। लेकिन ये जब तक मतलब खाली नहीं करेंगे तो वो आएँगे कैसे? और यूथ का आने का ये भी होता है समझिए, एक तो करप्शन कम होगा, वो काम को लेके आते हैं फिर मतलब, और इन लोगों को पता होता है तरह तरह की चीज़ें कि कैसे करप्शन करना है, कैसे फिर जो ब्यूरोक्रेसी है उससे हाथ मिला के करप्शन सब मिल के कर सकते हैं, ये सब पता होता है। लेकिन जो यूथ आएँगे तो उनको समझिए काम का जोश रहता है, वो काम करते हैं, इनोवेटिव आइडिया लाते हैं। जो भी यूथ होता है मतलब माना जाता है कि पिछली जनरेशन से जो अगली जनरेशन होती है वो थोड़ा मतलब आगे जानती है। समझिए आप मतलब कि कोई भी टेक्नोलॉजी में देख सकते हैं, हर एक टेक्नोलॉजी में वो थोड़ा सा चीज़ें मतलब कि ज़्यादा जानती हैं, ये बताया जाता है। तो इसमें ये बोल के बोला जा रहा है आएँगे यूथ तो ये प्रॉफिट होगा यहाँ पे। और मतलब कि जैसे ये रिटायर होंगे तो समझिए ये बताया जाता है रिटायरमेंट से प्रॉफिट क्या होगा कि जितने भी युवा हैं वो तो आ पाएँगे पहला नंबर, और ये सलाह देंगे तो वो अच्छा होगा। अच्छा होगा तो समझिए कि जितने भी यूथ आएँगे तो उनके लिए अच्छा होगा और वो अच्छा लीडर बन के आगे मतलब आ सकते हैं। समझिए अगर एक तो इनके एक्सपीरियंस होगा जो मतलब कि जो रिटायर हो जाएँगे तो उनका एक्सपीरियंस उनको फ़ायदा मिल सकता है, वो अगर उनके साथ टाइम बिताएँगे तो। और साथ में वो जो अपना यूथनेस वाला लेके चीज़ें आएँगे, मोटिवेटेड होके आएँगे पॉलिटिक्स में। एक तो यूथ जो है वो आना नहीं चाहता, आपको देखने को मिलेगा। किसी भी यूथ से आप नहीं ये सुन सकते हैं कि वो बोलेगा मुझे पॉलिटिक्स में आना है, तो वो देश के लिए काम करना ही नहीं चाहता है।
तो ये समझिए, तो ये इसलिए मतलब है, एक तो ये लोग जो मतलब जो है ये छोड़ नहीं रहे हैं और भ्रष्टाचार के वजह से आपको देखने को मिलेगा एक लोकसभा सीट जीतने के लिए समझिए कि 30-35 करोड़ रुपए वहाँ पे लगते हैं, जो कि एक यूथ तो वहाँ पे कर ही नहीं सकता। तो ये सब कौन बना के रखा है? यही लोग बना के रखे हैं। लोकसभा और विधानसभा, एक पंचायत इलेक्शन में देखेंगे कि लोग करोड़ों रुपए, 5-5 करोड़ तक खर्च कर देते हैं, आपको देखने को मिलेगा। करोड़ तो आम बात है, आम मतलब कि पंचायत इलेक्शन में किया जाता है, तो यूथ वो कहाँ से आएँगे, उनके पास पैसा होगा ही नहीं। तो ये सब करप्शन जब कम होगा तो वो आना चाहेंगे और आएँगे तो फिर अच्छा काम होता है यहाँ पे देखने को मिलेगा। सभी जगह आप किसी भी मतलब देखिए कनाडा का जो प्रेसिडेंट आपको देखने को मिलेगा कितना यूथ है, फ्रांस का जो इमैनुअल मैक्रो है ये देखिएगा कि कितना वहाँ पे यूथ है, चाहे ऋषि सुनक हुए वो देखिएगा कितना यूथ है। तो ये लोग काफ़ी यूथ मतलब लीडर चुनते हैं ताकि वो अच्छा काम कर सके, ये आपको देखने को मिलेगा। वही चीज़ें यहाँ पे बात की जाती है। तो यहाँ पे जो रिटायरमेंट का ये जो होता है तो उसको बताया जाता है कि इस टाइम तो जो नेता है वो परिपक्व हुए हैं, अब जाके वो नेता जो है वो नेता बना है, ये बताया जाता है रिटायरमेंट के एज में। तो ये है टोटल मुद्दा। तो इस पे लेके मतलब कि अब बहुत सारी पार्टी अपना अपना बना रखे हैं। बीजेपी वालों ने देखेंगे कि पचहत्तर वर्ष उम्र बना रखा है, इससे ज़्यादा। और इन्होंने देखेंगे कि ये रूल लेके आए थे 2014 में, और उसके बाद मंत्रालय में जैसे ही पचहत्तर साल होता है किसी का एज, तो इन्होंने बहुत ज़्यादा देखेंगे कि मंत्रालय में भी चेंज किया था, जैसे एज पूर जाता है तो हटा दिया जाता है वहाँ पे मिनिस्ट्री से उनको। तो इन सबको लेके है आप समझिए अस्सी अस्सी साल, बिरासी बिरासी, बानवे बानवे साल के लोग काम करते हैं यहाँ पे देखने को मिलता है। तो ये मतलब अब ज़िंदगी भी तो कोई होनी चाहिए, तुम्हें रिटायर करके अपना ज़िंदगी जियो। जैसे कि सरकारी कर्मचारी को बोला जाता है कि अब रिटायर होके पेंशन लो, पेंशन लेके अपना ज़िंदगी जियो। तो लेकिन ये लोग बोलते हैं कि हम पॉलिटिक्स में बने रहेंगे और ये तोड़ मोड़ ये सब चीज़ें करते रहेंगे, इस वजह से ये रिटायरमेंट का मुद्दा रहता है। तो ये मतलब कोई लॉ नहीं है समझिए, जो पॉलिटिक्स में अपनी पार्टियाँ होती हैं वो रूल बना के रखती हैं और रूल तोड़ा तोड़ा भी जाता है वहाँ पे देखेंगे अपने काम के लिए। तो ये चीज़ें हैं, ये टॉपिक मैंने पूरी तरह से आपको बताया। ओके गाइस, thank you, और अब हम मिलेंगे अपने नेक्स्ट टॉपिक।